हमने traditional and non traditional cultures की बात की। एक और डिस्टिंक्शन, एक और पोलैरिटी या एक और इम्तियाज़ जो किया जाता है Cross Cultural Psychology में वो है individualistic एंड कलेक्टिविस्ट। आप समझ गए होंगे, इंडिविजुअल से मुराद इनफरादी और कलेक्टिविस्ट से मुराद collection, like more than one people group, यानी इज्तमाइयत और इनफरादियत। इंडिविजुअलिज्म जो है ये एक काफ़ी कॉम्प्लेक्स बिहेवियर है। इसमें जो कंसर्न है ना वो अपनी ज़ात या अपनी इमीडिएट फैमिली या ज़्यादा से ज़्यादा अपने प्राइमरी ग्रुप से होता है, जैसे मेरे घर वाले, मेरे मोहल्ले वाले, मेरी बरादरी, मैं। ये individualistic की पहचान होती है कल्चर की। जबकि इसके मुकाबले में वो ग्रुप्स या सोसाइटी या मुल्क जिससे उनका ताल्लुक़ है उसकी तरफ उनकी तवज्जो और आ, उनका जो है कंसर्न वो कम होता है। कलेक्टिविज़म ये होता है कि आप अपनी सोसाइटी को में हार्मनी रखना चाहते हैं, तो लोग एक दूसरे के साथ सुलह कुल से हार्मनी के साथ सोचते हैं कि कोई चीज़ अच्छी नहीं लगती, वो सिर्फ इसलिए नहीं करते कि मुझे पसंद है, वो इसलिए नहीं करते कि दूसरों को नापसंद हो सकती है। तो इंडिविजुअल अपनी ज़ात पे कलेक्टिविटी को तरजीह देता है। पाकिस्तान के अंदर ही, हालांकि हम एक मुल्क हैं, आपको कलेक्टिविज़म और इंडिविजुअलिज्म दोनों नज़र आएंगे, कभी इलाकों में, फैमिलीज़ में, ख़ासतौर पे बड़े शहरों में। लेकिन अब भी पाकिस्तान को एक कलेक्टिविस्ट कल्चर कहा जाता है, जहाँ पे हम we care for traditions and we care for values. Collectivist culture के लोग जो हैं वो हार्मनी इन्हेंसिंग स्ट्रेटजीज इस्तेमाल करते हैं, जिससे आपस में हार्मनी बढ़े, दोस्ती बढ़े, सुलह बढ़े और मिलजुल के रहने का जो एक अंदाज़ है वो बेहतर हो। जबकि individualistic cultures जो हैं वो कंपटीशन में बिलीव करते हैं कि हम एक दूसरे से कम्पीट करेंगे, और कम्पीट करने में तो कुछ ना कुछ दिल दुखता है, कोई ना कोई मायूस होता है, कोई कामयाब होता है, कामयाब होने वाला खुश होता है। तो individualistic कल्चर में कोई झगड़ा हो तो वो कम्पीट करके उसमें जीतना चाहते हैं, जबकि जो कलेक्टिविस्ट कल्चर हैं वो इस बात को प्रेफर करते हैं कि जीत या हार की बजाय सबका माहौल ठीक रहे, सबके एक दूसरे से ताल्लुकात ठीक रहे।
एशियन कंट्रीज़ में कलेक्टिविज़म हाई है, उसमें पाकिस्तान है, चाइना है, बर्मा है, इंडिया है, बांग्लादेश है, जापान है, थाईलैंड है, बहुत से फार ईस्ट के और एशिया के कंट्रीज़ हैं। जबकि इंडिविजुअलिज्म जो है वो वेस्टर्न कंट्रीज़ में ज़्यादा है, America, Canada, Australia, they are all considered individualistic cultures. अच्छा, अब इन दोनों कल्चर्स में जो कंसर्न है वो ये है कि कोई इंसान या इंडिविजुअल्स अपनी जो सोसाइटी में है वो प्रायोरिटाइज कैसे करते हैं, तरजीहात का तयन कैसे करते हैं, किस चीज़ को तरजीह देते हैं, उसको प्रायोरिटी देते हैं, और फिर वो इस प्रायोरिटी के हिसाब से अपनी रिलेशनशिप और ज़िंदगी के मकासद, अपने गोल्स को किस तरह मैनेज करते हैं। कलेक्टिविस्ट कल्चर्स जो हैं वो ग्रुप कोहेजन यानी ग्रुप की आपस में मरबूत होने को प्रेफर करते हैं, ज़ात की जो ख्वाहिशात हैं उसके मुकाबले में, उसके जो गोल्स हैं, उसकी जो मकासद हैं, जिधर वो जाना चाहता है, उसके मुकाबले में वो चाहते हैं कि ग्रुप की कोहेजन हो, फैमिली की हो, मोहल्ले की हो, तो बहुत सी चीज़ों पे वो ज़ाती ख्वाहिशात को तरजीह देते हैं। इंडिविजुअल कल्चर्स जो हैं, Individualistic cultures, वो ऑटोनॉमी पे फोकस करते हैं, यानी शख्सी आज़ादी पे। तो ये कुछ ट्रेट्स हैं इंडिविजुअलिस्टिक और कलेक्टिविस्ट कल्चर्स के जो कंपेयर किए गए हैं। यूनिकनेस है, ऑटोनॉमी है, इंडिपेंडेंस है, सेल्फ सफिशेंसी है। कलेक्टिविस्ट कल्चर्स जो हैं वो ग्रुप के साथ अपनी इरादे जोड़ के रखते हैं, वो सोसाइटी के लिए जो बेहतर है उसको देखते हैं। तो ये चीज़ें इन दोनों में फ़र्क है।